कि गेर इरादातन हत्या जो थी अकस्मात जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से कि अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिति में हो सकता है तो इसके लिए कम सजा का प्रावदान किया है heat and run case मरता हुआ छोड़ कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने 10 साल की सजा का प्रावदान होना चाहिए और ये नरेंद्र मोधी सरकार का उचित ही नेन है कि आतंकवाद के लिए ये कानून में हमने जगे दी है इसके बाद भारत सरकार किसी राजे सरकार विदेश की सरकार अंतराष्ट्य अंतर सरकारी संगठन के सुरक्षा को बाधित करने वाले कुट्य भी आतंकवादी माने जाएंगे और मैंने मानता इसमें कहीं पर भी कोई गुंजाईस बची है कि इसका दुरूपयोग हूँ और मैं सदन को आस्वस्त करना जाएंगे कानून तो लिखी हुई चीज है इसका अमल करते वक अगर कोई इसका दुरूपयोग करता है यहां तक अमारी सरकार का सवाल है साब हम उसको रोकेंगे भी और उसको नश्यद भी करेंगे सजा भी देंगे और सबसे उपर कौट है अगर किसके ग्रिवन्सिस है तो यह अतं पर से आतंकवाद को ही न रोका जाए मैं इस बात से सहमत नहीं हो सकता मानेवर मैं सदन से अपिल करना चाहता हूं कि इस धारा को जो मुदी सरकार लेकर आई है आपका समर्थन चाहिए सिर्वाद चाहिए और जिरो टॉलरंस का इस संदेश इस सदन से जाना चाहिए के अंदर हमने साइबर अपराद को आर्थिक अपराद को भूमी अथ्यानक को हख्यारों की व्यापार को डकेती को और मानव लोगों की तसकरी करने व्यक्तियों की मानव तसकरी में यह सभी को इसके अंदर रखा है आर्थिक अपराद की भी हमने व्यक्या की है करंसी सरकारी स्टेम का कुटकरन हवाला व्यहवार और बड़े पैमाने पर वित्तिय कपट और आर्थिक व्यवस्था को तोड़ने के सभी प्रयास इसको भी आर्थिक अफरात की व्याख्यतिके दरफ पहली बार लाने का काम नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं और इससे मुझे लगत हाता है कि नाय पालिका का काम काफी सरल हो जाब अन्योवर अ एक करना चाहता हूं, की गेर इरादातन हत्या जो थी अकस्मात जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से कि अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिति में हो सकता है, एक गाड़ी चलाता रहा blends हो एक व्यक्ति और पोली स्टेशन या तो हस्पिटल ले जाता है तो इसके लिए कम सजाका प्रावधान किया है और हीट एंड रन केस मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने 10 साल की सजाका प्रूब आप पर मैं मानता हुँ कि इससे हीट एंड रन के केस में काफी कमी आएगी पर एक करते करते जो डाक्टरों की नेगलिजन्सी से अगर किसी की मृत्ती आती है तो वो भी गहर इरादातन हत्या में आ जाके इसकी भी सजा बढ़ दो तो हमने इसको एक मैं आज ओफिसल एमेंडमेंट लेकर आऊंगा डाक्टरों को इससे मुक् करने का प्रावदान की है मनेवर मॉब लिंचिंग का नया प्रावदान हम लेकर आये हैं नसल जाती समुदाय या किसी संका के आधार पर एक टोला एकत्री ठोकर किसी को मार देता है दूसमें मैक्सिमम फांसी तक की सजा की है स्नेचिंग के लिए कोई कानून नहीं था जै जाते हैं थे सन्याचिंग के लिए भी हमने कानून लाया है और मानेवर गंबीर चोट का जो कानून था इसमें भी हमने दो डिविजन करे हैं किसी ने किसी के सरपल लाठी मार दी इंजड हुआ तो उसको सजा तो होनी चाहिए परन्तु लाठी मारने के कारण वो का प्रावधान किया है इसको सेपरेट किया है मानेवर गंबीर चोट का जो खंड 117 है उसमें 10 साल की उम्रकैत का हमने प्रावधान किया है